हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं आपके साथ बहुत ही खुबसूरत पैटर्न सीयर करने जा रही हूँ, इस पैटर्न को आप अल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं, लेडी स्वेटर, गल्द स्वेटर, बेबी स्वेटर, जेंड स्वेटर, कैप है, यह दिखिए हमारे पैटर्न का फ्रेंड साइड है, और यह दिखिए हमारे पैटर्न का बैक साइड है, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने 5 के मल्टिपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने 3 फंदे एक्स्ट्रा डालने, दस नंबर की सलाई में हमने इस पैटर्न को ब अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे न्यू वीडियोज की नोट्पिकेशन के लिए बेल आइकन दवाना न भूलें वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न बुनेंगे यह एक फंदा उल्टा बुन लेना है धागा पिछे 4 फंदे सीधे एक दो तीन चार यह दिखे अब शेम प्रोसिस आगे रिपीट करेंगे धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा धागा पिछे चार फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, धागा अपनी साइड, 1 फंदा उल्टा, धागा पीछे 4 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, एक देखे, हमारे प्रोजक्ट के इसाप से हमारे फस्ट्रों में जितने भी फंदे होंगे, हमने यही प्रोसिस रिपीट करने है, लास्ट में देखे, धागा अप फंदा सीधा आजाएगा, तो देखिए ए फ्रेंट साइड से हमारी पैटन की फर्स्ट रो कम्प्लेट हो गई, अब देखिए रॉंग साइड से से किंड रो, अब से किंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, अब देखिए जो नेस्ट उल्टा फंदा दिखाए दे रहा है, इसको हमने डबल रोल करके बुनना है, धागा अपनी साइड ऐसे देखिए, इस चौथे नंबर का फंदा हमने डबल रोल करके बुन लेना है, फिर धागा पीछे, अब नेस्ट यही प्रोसिस रिपीट होगा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, अब देखिए जो नेस्ट हमारे चार फंदे उल्टे हैं, इन में से हम तीन फंदे सिंगल बुनेंगे, एक, दो, तीन, यह द अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, अब देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है, इसको हमें से डबल रोल करके बुन लेंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा, तो देखिए यह रोंग साइड से हमारी पैटरन की सेकिंड रो, कम्प्लीट होगी, अब देखिए फ्रेंड साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में देखिए पैला फंदा उता लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब देखिए जो फंदा हमने डबल किया है, इसको हम सिंगल करेंगे, इस तरीके से, अब देखिए नेस्ट, इस फंदे को हम बाद में बुनेंगे, नेस्ट हम इन तीन फंदों को सीधा बुन देंगे, तो देखिए, एक, दो, तीन, अब देखिए, इस फंदे को इस तरीके से, लेप निडिल में उठाएंगे, आगे की साइड से, फिर इस फंदे को सीधा बुन देंगे, अब नेस् फंद हमने डबल रोल करके बुना है, इसको हम सिंगल करेंगे, इसको हम लास्ट में बुनेंगे, पहले हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, और देखे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, अब देखे, इस फंदे को उठा लेंगे, इस तरीके से, औ अब देखे, इन चार फंदों में से देखे, जो फर्स नमबर का फंदा है, इसको हम ऐसे सिंगल करेंगे, इसको हमने बाद में बुनना है, पहले हम इन तीन फंदों को बुनेंगे, तो देखे, एक, दो, तीन, अब देखे, अब पहले नमबर वाले फंदे को बुनेंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा फिर एक फंदा सीधा तो देखे ए फ्रंट साइड से हमारी पैटन की थार्ड रो कमप्लेट उगए अब देखे रॉंग साइड से फोर रो पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, अब देखे, नेश्ट देखे, ये चार फंदे उल्टे दिखाए देरे, इन में से हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, इस तरीके से, अब नेश्ट हम सेम प्रोसिस रिपीट करेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चोथे नमबर का फंदा डबल रोल करके, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, अब चोथे नम बूनेंगे डबल रोल करें इस तरह के से अब राश्ट में देखिए एक फिन दाउल्ट तो देखिए रों साइड से हमारी पाटरन की फोर्त रोक्त्रों अब देखिए फ्रन्टी साइड से फिफ्त रो, फिफ्त रो में देखे, पहले फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आप देखे, चार फंदों में से देखे, जो पहले नंबर का फंदा है, इसको हम सिंगल करेंगे, डबल से इसको बाद में बुनेंगे, पहले पीछ अब next हम same process repeat करेंगे, एक फंदा उल्टा, next फंदे को हम ऐसे single कर लेंगे, इसको हम बार में बुनेंगे, पहले पीछे के तीन फंदे बुनेंगे सीधे, एक, दो, तीन, अब इस फंदे को left needle में उठाएंगे, आगी की side से और इसको सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपने side एक फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे, अब इस फंदे को ऐसे double से single करेंगे, next अम तीन फंदे, एक, एक करके सीधा बुनेंगे, फिर इस फंदे को ऐसे उठाएंगे left needle में, फिर इस फंदे को भी सीधा बुन लेंगे, last के फंदे, एक उल्टा और एक सीधा आ तो देखे, ए फ्रेंट साइड से हमारी पैटरन की फिप्त रो, complete होगी, wrong साइड से 6 रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर चार फंदे उल्टे आजाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, देखे, चार फंदे उल्टे आएंगे, फिर, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, और एक फंदा उल्टा, यह रोंग साइड से मारी पैटरन की 6 रो, complete होगी, आप देखे, सेवंत रो, सेवंत और देखे से धागा में जोड़े हैं सचानल फेकुछ सिर्वाइब ल हाके देखिए देखिए में ऑलगया जाले जाल दालेंगे और दफ अपने साइड एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर नेश्ट देखे ये पैटन वाले चार फंदे आ जाता है इन में से दो फंदे एक साथ बुनेंगे तो देखे बैक साइड की तरब से सलाइड डालेंगे ये दो का एक फिर एक जाली फिर सीधी साइड से सलाइड हो गई अब देखे एड त्रो पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा धागा पीछे अब देखे जो जाली वाला फंदा इससे हम दो फंदे बनाएंगे तो देखे एक फंदा ऐसे सीधा धागा अपनी साइड एक फंदा ये इस तरीके से उल्टा आएगा ये देखे फिर नेश्ट फंदा भी उल्टा तो देखे फ्रेंट साइड से जो दो फंदे हमारे गटे थे ये जाली से यहां पर दो फंदे पलस हो गए धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड एक फंदा उल खंदे बन गे फिर नेश्य फंदा भी उल्टा आ जाएगा धागा पीछे एख्टा सीधा एक खंदा उल्टा धागा पीचे एक खंदा इस सीधा बनाया dwarda अपनी साईड के उल्टा फिर नाज़ गाज़े कौट सीधा लास्ट का फंदाल तो देखें, रोंग साइड से हमारी पैटन की 8 तरो complete होए, अब देखें, फ्रेंट साइड से 9 तरो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चाद, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्ट फिर 4 फंदे सीधे आ जाएंगे एक दो तीन चार धागा अपने साइट एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिर 4 फंदे सीधे सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और फ्रेंट साइट से अपने नाइन तरो कमप्लीट करेंगे अब देखे रॉंग साइड से 10th row 10th row में देखे पहला फंदा उतार लेने हैं धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड अब देखे नेश्ट अमारे 4 फंदे आ जाते इन में से देखे जो पहले नमबर का फंदा है इसको डबल रोल करके बुनेंगे फिर 3 फंदे उल्टे एक दो तीन दागा पीछे एक फंदा सीधा दागा अपनी साइड अब देखें नेस्ट चार फंदे उल्टे आ जाते हैं इन में से पहले नंबर का फंदा डबल रोल करके बुनना है और तीन फंदे उल्टे बुन लेने एक एक करके धागा पीछे, एक फंदा सीधा, नेस्ट फंदा डबल रोल करके आएगा, और नेस्ट तीन फंदे एक एक करके हम उल्टा बुन लेंगे फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा, तो देखे रोंग साइट से हमारी पैटन की टैंथ रोल कमफलेट होगे, आप देखे एलेवन तरो, पहला फंदा उतालेंगे, धागा अपनी साइट, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब देखे नेस्ट अमारे ये च बहानेवन टार फंदें पैटन वाले तो इसमें से देखे, आगे के तीन फंदे छोड़के, जो चोते नंबर का फंदा हयाई, इसको आगे लााएंगे, तो देखे, ऐसे आगे के तीन फंदे इस तरह के से करेंगे और देखिए लास्ट वाले पंदे को भी सिलीप कर देंगे फ्र बेक साइट की तरब से यह आगे के तीन फंदे लेफ निडिल में उठाएंगे और देखिए जो सबसे पीछे वाला चौथे नंबर का फंद है ये चोथे नमबर का फंदा हमने आगे लाना है और फिर इनको एक एक करके सीधा बुन लेंगे फिर धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे अब देखें नेश्ट हमारे चार फंदों में पैटरन आ जाएगा तो चोथे नमबर का फंदा हमें ऐसे ये राइट नीडिल में उठाएंगे आगे के तीन फंदे सिलीप करेंगे और बैक साइड की फंदा आगे लाएंगे इसको हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे फिर तीन फंदे एक-एक करके सीधा बुन लेंगे धागा अपने साइड एक फंदा उल्टा धागा पीछे अब नेक्ष देखे चार फंदों में पैटरन आएगा तो देखे जो चोथे नमबर का फंदा है उसको हम राइट नीडिल में उठाएंगे आगे की साइड से आगे के फंदे सिलीप करेंगे और इनको बैक साइड की तरफ से देखे लेफ नीडिल में उठा लेंगे इस तरके से अब इनको एक एक करके सीधा बुन लेंगे दागा अपने साइड एक फंदा उल्टा लास्ट का फंदा सीधा तो देखे ए फ्रेंट साइड से यमारी पैटरन की 11 तरो कंप्लेट ओगे आप देखे रोंग साइ से 12 तरो पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड नेस्ट फंदा डबल रोल करके आएगा फिर नेस्ट तीन फंदे एक एक करके उल्टे बुनेंगे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड एक फंदा हम डबल रोल करके 3 फंदे उल्टे बुन लेंगे फिर 1 फंदा सीधा धागा अपनी साइड 1 फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे 3 फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे 1 फंदा सीधा लास्ट का फंदा उल्टा तो यह हमारी 12 रो complete हुगे आप देखे फ्रंट साइड से 13 रोग, पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब चौथे नमबर का फंदा राइट निडिल में उठाएंगे, आगे के तीन फंदे सिलीब करेंगे, इनको बैक साइड से लैप निडिल में उठा लेंगे इस तरीके से, अब चौ यह देखे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, नेश्ट देखे हमारा पैटन आएगा, तो चौथे नमबर का फंदा राइट निडिल में उठाएंगे, आगे के तीन फंदे सिलीब करेंगे, इनको बैक साइड से लैप निडिल में उठा लेंगे, फिर इन फंदा को एक एक करके सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे नेश्ट पैटन आ जाएगा, इन फंदा को एक एक करके हमने सीधा बुन लेना है, एक फंदा उल्टा लास्ट में और एक फंदा सीधा, तो देखे एक फंदा साइड से हमारी पैटन की 13 रोव कमप्लेट हो गई, अब देखे रोंग साइड से 14 रोव, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेना ह है, एक फंदा सीधा, फिर देखे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, फिर चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, फिर लास्ट का देखे, एक फंदा सिधा आजाएगा और एक फंदा उल्टा तो देखे रॉंग साइट से हमारी 14 रो कम्प्लेट हो गई अब देखे फ्रेंट साइट से 15 रो फिप्टिन रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा अपनी साइट करेंगे एक फंदा ओल्टा धागा पीछे रख लेंगे अब देखे नेश्ट इन चार फंदों में पैटरन आएगा तो रोंग साइट की तरफ से हमने ऐसे सलाई डालनी है इस तरह के से दो का एक कर फिर यहां पर एक जाली डालेंगे फिर नेश्ट हम दो का एक करेंगे तो सीधी साइट से हम सलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे धागा अपनी साइट एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे नेश्ट हमारा पैटरन आएगा फिर यह दो का एक कर लेंगे फिर एक करेंगे फिर एक जाली डालेंगे फिर सीधी साइड से सलाई डालेंगे इस तरीके से और दो का एक कर लेंगे फिर एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा तो देखे ए फ्रेंट साइड से हमारे पैटन की 15 डो कमप्लेट हो गई आप देखे रोंग साइड से 16 डो अब सिस्टिन रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे करेंगे आप देखे जाली वाला फंदा इसमें से देखे एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा आ जाए फिर ए एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, अब नेस्ट देखे जो जाली से बना वह फंदा है, इससे हमें दो फंदे बनाने हैं, तो धागा पीछे करेंगे, ये देखे एक फंदा सीधा आ गया, और एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा, ये देखे ये वाला भी उल्टा आ ज दागा पीछे एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा तो देखे रॉंग साइट से हमारी पैटन की 16 रो कमप्लीट हो गए देखे फ्रंट साइट से 17 रो अब 17 रो में हमारा पैटन रिपीट होगा 17 रो को हमने 1 रो की तरह बुनते हुए कमप्लीट करना है इनी 16 सलायों के पैटन को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बनके देखे हमारा पैटन कुछ इस तरह से आजाएगा ये देखे बहुती सुन्दर बहुती आसान और आप हमारे चैनल में नई हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले थैंक्यू